लग रहा है कि अब आ जाए कल परसों आंधी लेकर।
संसार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके एक topic B.Sc Agriculture 1st semester के Human Value and Ethics के एक टॉपिक self awareness के बारे में चर्चा करने वाले हैं, यानी जिसे स्वचेतन बोलते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो स्वचेतन होता क्या है, थोड़ा सा जानते हैं। चेतना कुछ जीवधारियों में स्वयं के लिए अपने आसपास के वातावरण के तत्वों का बोध होने से होता है, उन्हें समझने तथा उनकी बातों का मूल्यांकन करने की शक्ति का नाम है। विज्ञान के अनुसार चेतना वह अनुभूति है जो मनुष्य में पहुंचने वाले अभिगामी आवेगों से उत्पन्न होती है। इन आवेगों का अर्थ तुरंत अथवा बाद में लगाया जा सकता है। यानी कहा जाए कि self awareness क्या है, खुद की स्वचेतन को ही हम क्या कहते हैं, self awareness कहते हैं। अगला है स्वचेतन का स्थान, यानी स्वचेतन का जो स्थान है वह क्या है। तो अगर बेसिकली बोला जाए तो स्वचेतन का जो स्थान है मनुष्य का मस्तिष्क है। तो यहाँ पे क्या लिखा गया कि चेतना मनुष्य की वह विशेषता है जो उसे जीवित रखती है और जो उसे व्यक्तिगत विषयों में तथा अपने वातावरण के विषय में ज्ञान कराती है। इसी ज्ञान की विचार शक्ति यानी बुद्धि कहा जाता है। यानी बुद्धि, अगर आदमी स्वचेतन है तभी उसके अंदर बुद्धि होगी और तभी वह सारी चीज़ें प्रॉपर कर पाएगा। तो वही चीज़ कहा जा रहा है, यही विशेषता मनुष्य में ऐसे काम कराती है जिसके कारण वह एक जीवित प्राणी समझा जाता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से अगर मनोविज्ञान के द्वारा देखा जाए तो दृष्टिकोण क्या है, यानी स्वचेतन क्या है, तो उसके ऊपर थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मनोविज्ञान की दृष्टि से चेतना मानव की उपस्थिति तत्व है। यानी मनोविज्ञान की दृष्टि से जो चेतना है वह क्या है, मनुष्य के अंदर उपस्थित एक तत्व है जिसके कारण उसके उसे सभी प्रकार की अनुभूतियाँ होती हैं। चेतना के कारण ही हम देखते हैं, यानी अगर हम हमारे अंदर स्वचेतन है तभी हम देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं और अनेक विषयों पर क्या करते हैं, चिंतन करते हैं। इसी के कारण हमें सुख दुख की अनुभूति भी होती है और हम इसी कारण अनेक प्रकार के निश्चय करते तथा अनेक पदार्थों की प्राप्ति के लिए चेष्टा भी करते हैं। उसके बाद आगे कहा जा रहा है कि मानव चेतन की तीन विशेषताएं होती हैं। अगर मनुष्य के अंदर जो चेतना है तो उसकी तीन विशेषताएं होंगी। पहला क्या है, ज्ञानात्मक, जो उसकी चेतना है हो सकता है वह ज्ञानात्मक हो, भावात्मक हो एंड क्रियात्मक हो। तो मनुष्य के अंदर कितनी चेतनाएं पाई जाती हैं, तीन प्रकार की पाई जाती हैं, ज्ञानात्मक, भावनात्मक एंड क्रियात्मक। भारतीय दार्शनिकों ने इस सच्चिदानंद रूप कहा गया है कि आधुनिक मनोवैज्ञानिकों को के विचारों के उपयुक्त निरोप प्रज्ञा की पुष्टि होती है, पुष्टि होती है। चेतना वह तत्व है जिसमें ज्ञान की, भाव की, व्यक्ति की अर्थात क्रियाशीलता की अनुभूति होती है। जब हम किसी पदार्थ को जानते हैं तो उसके स्वरूप का ज्ञान हमें होता है, इसके प्रति प्रिया अथवा अभिप्रिया पैदा होती है और उसके प्रति इच्छा पैदा होती है, जिसके कारण हमें या जिसके कारण हम उसे अपने समीप लाते हैं अथवा दूर करते हैं। यानी सब सारी चीज़ें जो हैं कि क्या कहा जा रहा है कि जो आपका मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण है, इसके द्वारा ही हमें अपने खुद का क्या होता है, ज्ञान होता है, ज्ञानात्मक, भावनात्मक, क्रियात्मक ज्ञान होता है। इसी के कारण हम अपने आप को जानते हैं, जिससे अगर कोई भी चीज़ हमें, हम कोई चीज़ देखते हैं तो उसको हम पहले परखते हैं, अगर वो अच्छा है तब उसे हम अपने पास लाते हैं, और अगर वो हमें हार्मफुल करेगा, हमें नुकसान पहुंचाएगा, तो उसे हम क्या करते हैं, अपने से दूर लेके जाते हैं। अगला आपका है जो आपका लास्ट पॉइंट है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि स्वचेतन के स्तर, यानी जो स्वचेतन होते हैं इसके स्तर कितने माने जाते हैं। तो स्वचेतन के मुख्य रूप से तीन स्तर माने जाते हैं। ये भी क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव में फंस सकता है कि स्वचेतन के कितने स्तर होते हैं। तो स्वचेतन के मुख्य रूप से तीन स्तर होते हैं, चेतन, अवचेतन और अचेतन। चेतन स्तर पर वे सभी बातें होती हैं जिनके द्वारा हम सोचते, समझते और कार्य करते हैं। चेतन ही मनुष्य का अहभाव रखता है और यही विचारों का संगठन होता है। यानी चेतन का, चेतन का मतलब क्या कहा जा सकता है कि चेतन वे सारी बातें हैं जिनके द्वारा मनुष्य सोचता समझता है, उसे हम क्या कहते हैं, चेतन है। और चेतन स्तर में वे बातें आती हैं जिन, जिनका ज्ञान हमें तत्क्षण नहीं मिल पाता है, परंतु समय पर याद की जा सकती है। और अवचेतन की बात किया जाए तो अवचेतन स्तर में वे वे बातें आती हैं जो हम भूल चुके हैं और जो हमारे यंत्र अपने पर भी हमें याद नहीं आता है और विशेष प्रक्रिया से जिन्हें याद कराया जाता है और वे अनुभूतियाँ एक बार चेतना में रहती हैं, वे ही अभी अवचेतन और अवचेतन मन में चली जाती हैं। ये अनुभूतियाँ सर्वथा निष्क्रिय होती हैं, मानव में अनजाने में या प्रभावित होती रहती हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोगों को यह जो आपका आज का टॉपिक है self awareness, ये समझ में आ गया होगा। दोस्तों इसमें कोई सारी चीज़ें साइंटिफिक तरीके से कुछ समझाने वाली नहीं है, इसमें बस आपको कहानी की तरह है, आपको सुन लेना है, समझ लेना है, बस सारी चीज़ें लिख देना है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।